अब हम इसमें जो डिस्कस कर रहे हैं इकोसिस्टम, वो है Alpine Ecosystem, और स्पेसिफिकली जो पाकिस्तान का जो अल्पाइन रीजन है उस इकोसिस्टम को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। अगेन it's a ecosystem, तो जहाँ पर इकोसिस्टम है वहाँ पे बायोटिक एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं, वहाँ पे फूड चेन है, वो एक दूसरे के ऊपर जो है वो डिपेंड करते हैं, उनका आपस में रिलेशनशिप है। वहाँ पे जो पाए जाने वाले एनिमल हैं, प्लांट्स हैं, वो उस जो एबायोटिक जो सेट ऑफ कंडीशंस हैं उसको अडॉप्ट कर चुके हैं, इसलिए वो वहाँ पर ज़िंदा है। तो ये जो फूड चेन जो Alpine Ecosystem में जो है प्रेजेंट है, बेसिकली हम पहले तो ये देखें कि अल्पाइन जो इकोसिस्टम है वो स्टार्ट कहाँ से होता है। It is below snow line and the upper tree limit, यानी कि जहाँ पे स्नो लाइन एंड हो रही है और जो आखिरी दरख्त है जहाँ पर उग सकता है, ये वो वाला छोटा सा जोन है, एक बैंड सा है जिसे अल्पाइन जो है वो जोन कहा जाता है। और यहाँ पर जो पाइनियर जो वेजिटेशन है वो हमें ग्रासेस की फॉर्म में मिलती है, प्लांट्स की जो है वो मिलते हैं। और यहाँ जो प्लांट्स हैं वो बेसिकली हर्बेशियस हैं, यानी नर्म हैं, गूदेदार से हैं और वो चबाने वाले हैं इजीली, और जो है वो पेरिनियल हैं। पेरिनियल यानी कि एक दो साल तक जो है वो प्लांट उगे रहते हैं, थोड़े लॉन्ग लास्टिंग हैं। और कहीं कहीं पैचेस की फॉर्म में बाज़ औक़ात आपको ये अल्पाइन फ्लोरा मिलता है, लेकिन जो ग्रासेस हैं वो ऑल ओवर जो है वो आपको नज़र आती हैं। और यहाँ पर जब ग्रासेस हैं तो फिर आपके पास एक इकोसिस्टम जो है वो ज़रा बड़े जो एनिमल्स हैं जो उन ग्रासेस को खाएंगे, जो उन हर्बेशियस प्लांट्स को खाएंगे, वहाँ पर वो पाए जाएंगे। तो इनमें जो हमारे पास जो प्लांट्स हैं जिसके अंदर जो है वो हम सेक्सीफीरा जो है प्लांट जो है वो पाया जाता है, उसको हम देखते हैं उसकी कैसी जो है वो शेप है और किस किस्म का जो है वो पाया जाता है। लुक एट this, बहुत सारे जो हैं वो इसके रंग हैं और ये इस तरह से जो है वो प्लांट उगता है। ये जो है वो इसकी हर्बेशियस जो है वो स्टैम्प है, लार्जेस्ट जीनस है और जो है फोर सिक्सटी फाइव स्पीशीज़ जो हैं वो होलियोटिक पेरिनियल प्लांट जो है, होलियोटिक मीन्स ओल्ड वर्ल्ड और जो कोल्ड एरिया के अंदर रहने वाला प्लांट जो है ये आपको वहाँ पे नज़र आता है। इसी तरह जो है ये एक और प्लांट है जिसे ड्राबा कहते हैं, ये प्लांट भी जो है, और ये ज़रा गौर से देखिए, ये जो है जैसे जो रॉक्स होती हैं वहाँ पे बड़े बड़े पत्थर हैं, उनके नीचे से उनकी साइड से जो है वो निकल कर आएंगे, यानी रूट्स जो है वो नीचे की तरफ होंगी और वहाँ से ये फूल जो है वो निकल कर आएंगे। इसको क्लोजअप के अंदर जो है वो देखा जा सकता है, रॉक से जो है वो निकल कर आए। अगेन ये जो है वो फ्लावरिंग प्लांट है और जो है वो अट्रैक्ट करता है। ऐसे जो फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं वो जो है वो जो एनिमल्स हैं उनको अट्रैक्ट करते हैं। और इसके अंदर जो है फिर जो है ये जेंटीन जो है वो प्लांट है, बड़ा खूबसूरत कलर इसका नज़र आ रहा है, ब्लू। इसमें बहुत सारी स्पीशीज़ हैं, बहुत सारी वैरायटीज़ हैं और हम देख सकते हैं कि अगेन ये भी पेरिनियल और हर्बेशियस जो है वो नेचर का प्लांट है। फिर जो है वो एस्टर एक प्लांट है, बहुत खूबसूरत जो नज़र आ रहा है। इनको जो है वो अमूमन शोई प्लांट्स कहा जाता है। शोई का मतलब है ये इतने कलरफुल और इतनी कलर रेंज के होते हैं कि ये जो है वो एनिमल्स को अट्रैक्ट करते हैं। तो इसमें जो है इसको सिर्फ मॉइस्ट सॉइल की ज़रूरत होती है कि ये वहाँ पर उग जाए। तो वहाँ पे जहाँ पे ये अल्पाइन जोन है वहाँ पे चूँकि ऊपर से जो आहिस्ते आहिस्ते स्नो मेल्ट होके पानी नीचे की तरफ बन के आ रहा है, तो उस ज़मीन को जो है सिर्फ मॉइस्टनेस की ज़रूरत है, ये प्लांट्स जो हैं वहाँ वहाँ पर उग जाएंगे। इसका मतलब है एक स्टार्ट जो है वो इकोसिस्टम का जो है वो हो जाएगा। अब इस Alpine Ecosystem के अंदर आपने देखा कितनी वैरायटी के जो है वो प्लांट्स आपको मिल रहे हैं, ग्रासेस मिल रही हैं, खूबसूरत फूलों के जो है वो रंग हैं और ये रंग कैच करते हैं जो है वो एनिमल्स को। यहाँ पे जो है दो बड़े इम्पॉर्टेंट हर्बीवोर एनिमल्स जो हैं वो पाए जाते हैं। एक को जो है वो हम मरी वोल कहते हैं और दूसरा जो है वो सिंपल जो है वो वोल कहलाता है। ये वोल जो है ये हर्बीवोर है, रोडेंट है। अब ये रोडेंट है तो इसका काम है कि इसने नीचे जो रूट्स हैं, जो उसकी स्टेम्स हैं, जो सकुलेंट्स ही हैं, उसको इसने खाना है। ये ज़मीन के अंदर जो है वो ऐसे जो टनल्स हैं और उसको एक नेटवर्क सा बना लेता है और रूट्स को जो है वो खाता जाता है। उसके जो सकुलेंट पार्ट है, जो नरम हिस्से हैं, उसको चूसता जाता है और जो है ये उस जगह को जहाँ से ये वो चूस लेता है तो वो वहाँ पे जो सॉइल है वो ड्राई हो जाती है, ऊपर जो घास है वो भी ऐसा ऐसा सूखना शुरू हो जाता है। अब जो मरी वोल है उसकी जो बिहेवियर है वो ये है कि वो एक से जो है वो एक कॉलोनीज़ की फॉर्म में थोड़े थोड़े डिस्टेंस के ऊपर रहते हैं, लेकिन जो दूसरा जो वोल की स्पीशी है वो थोड़े दूर दूर डिस्टेंस के ऊपर रहते हैं और ज़्यादा लंबी टनल्स जो हैं वो खोदते हैं। अब ये जो है वो रोडेंट है, ये इसका मतलब है प्राइमरी कंज्यूमर है उन ग्रासेस के ऊपर और उन जो है वो प्लांट्स के ऊपर। इसलिए ये बहुत सारे जो वहाँ पे कार्निवोर एनिमल्स हैं, जिसमें बर्ड्स भी शामिल हो सकते हैं, जिसमें मैमल्स भी शामिल हो सकते हैं, ये उसका पहला शिकार होगा। ये जिस वक्त अपने टनल जो है वो खोद रहा होता है तो उस वक्त इसने अपने पाँव से डिग करना है उसको जो है वो टनल को, और किसी वक्त जो है वो अपना सर बाहर निकाल के भी देखना है, किसी वक्त जो है थोड़ा सा बाहर आके भी देखना है, थोड़ी देर के लिए बाहर जो है इधर उधर देखेगा कि मैं जो है वो दोबारा अपने टनल के अंदर घुस जाऊँ। तो इतना ही टाइम जो है वो ज़रा अपनी टनल से दूर होगा तो इतना ही टाइम जो है वो काफ़ी होगा जो बर्ड्स ऑफ प्रे हैं वहाँ पर, या जो कोई ऐसे जो कार्निवोर एनिमल्स हैं जो इसके ऊपर जो है वो फीड कर सकें। तो ये जो है वो अपनी एक्टिविटी जो है चूँकि दिन के वक्त रखता है, जो वोल है जो अपना जो टनल खोदने वाली, तो दूसरे जो प्रीडेटर हैं इसके, जिसमें जो है वो बज़र्ड, ये जो है वो बर्ड ऑफ प्रे है, एक लार्ज बड़ा सा, और वो इसके ऊपर जो है वो हमला करता है। इसी तरह जो है स्पैरो हॉक है, क्रिस्टील है, स्टोन मार्टिन है, स्नो फॉक्स है, ये सारे के सारे जो हैं वो जो है वो इसके ऊपर फीड करते हैं। लेकिन क्या सारों को ही उतनी फीड मिल जाती है, क्या सारे उतना ही कंज्यूम करते हैं? ये जो है जैसे बर्ड ऑफ प्रे है, ये ऐसे जैसे थोड़ा जो है चोंच इसकी जो है वो थोड़ी जैसे चीर फाड़ के लिए जो है वो मॉडिफाइड है, और जो है ये इस जो वोल है ये इसका पसंदीदा तरीन जो है वो खुराक है। एक वक्त में ये पाँच से छः जो है वो अंडे दे सकता है अवेलेबिलिटी ऑफ फूड के ऊपर साल के अंदर, और अगर इसको फूड ज़्यादा अवेलेबल हो तो इसकी जो है वो ज़्यादा जो है वो हो सकती है। और बाज़ सूरतों में अगर इसको कुछ नहीं मिल रहा होता तो ये छोटे जो रैबिट्स वगैरह हैं या स्टोन मार्टिन है, ये उसके ऊपर भी जो है वो हमला कर जो है वो करता है, क्योंकि ये कार्निवोर इन नेचर है। इसी तरह ये क्रिस्टील, ये भी एक जो है वो बर्ड है, इसको भी आप देख सकते हैं, ये जो है वो ऊपर उड़ता हुआ अपने शिकार के ऊपर नज़रें जमा कर बैठता है, और जो है ये फैल्कन की जो जीनस है उससे बिलोंग करता है, यानी कि उकाब की नस्ल की तरह का जो है ये बर्ड ऑफ प्रे है। इसने भी शिकार करना है, तो इसको भी जो है वो वोल मिल जाए, इसको छोटे एनिमल मिल जाए तो अपने ज़िंदा रहने के लिए तो हर जो है वो जानदार की कोशिश है कि उसने जो है वो दूसरे जानदार का शिकार करना है। और ये इकोसिस्टम का भी असूल है कि जो चीज़ जो है वो जो खाए खाएगी किसी को, उसको कोई दूसरा जो एनिमल है वो उसको खाएगा। तो ये इस यही फूड चेन का असूल भी है कि एनर्जी एक लेवल से दूसरे लेवल की तरफ जो है वो जाएगी। अब इनको जो है अगर हम देखें यहाँ पर ये ये हमारे पास छोटे जो है वो जानवर जो है जिसे वीसल है इसमें, और एक जो है एक और जो मैमल है जिसे जो है वो हम स्टॉट्स कहते हैं। इनमें थोड़ा सा एक फ़र्क है कि वीसल जो है ये ज़रा थोड़े छोटे साइज़ का है और इसकी जो टेल होती है वो डार्कर नहीं होती है एंड के ऊपर। ये कार्निवोर इन नेचर है, स्मॉल मैमल, रोडेंट्स, ये वोल को भी ईट करता है, इसको और जो है वो मिल जाए छोटा कोई रोडेंट उसको भी ईट करेगा। बहुत सारी सूरतों में ये जो इससे पहले जो हमने जो बर्ड्स डिस्कस किए वो उनको अगर कुछ और नहीं मिल रहा तो जो बीटल्स मिल रही हैं, इंसेक्ट्स कोई मिल रहे हैं तो वो उनको भी ईट करेंगे, कोई स्नेक्स मिल रहे हैं उनको तो वो उसको भी जो है वो खाएंगे। तो ये जो वीसल और ये जो स्ट्राउट है ये दो मैमल्स, लेकिन इनमें फ़र्क ये कि इसकी जो टेल है वो पीछे से डार्क नहीं है, ऑलमोस्ट साइज़ बराबर है, ऊपर जो फर का कलर है वो भी बराबर है, नीचे से जो है फर का कलर वो भी बराबर है, आगे जो इसके पाँव हैं या जिसे ये इसका जो है वो शॉर्ट हैं as compare to body length. लेकिन ये जो स्ट्राउट है, लुक एट this, इसकी ये जो टेल है ये जो है वो एट the end जो है वो डार्कर है और ये जो है कार्निवोर इन नेचर है और स्मॉल रोडेंट्स जो है उसको खाता है। अब इन अगर हम अगर इस फूड चेन को देखें तो फिर जो है हमें जो चीज़ नज़र आती है वो यहाँ पर ये है कि वो जो ग्रासेस हैं, वो जो प्लांट्स हैं, उसको वो मरी वोल या जो वोल जो कि हर्बीवोर इन नेचर है, जो डे के वक्त एक्टिव होता है, वो जो है प्राइमरी कंज्यूमर है, वो इसको खा रहा है, फूड चेन स्टार्ट हो रही है। अब उसको जो है दूसरे प्रीडेटर्स हैं जिसमें कि बर्ड्स भी शामिल हैं, जिसमें कि स्मॉल मैमल्स भी शामिल हैं, वो खा रहे हैं। इवन जो है वो स्नो फॉक्स जो है वो भी उसको जो है वो खा रही है। अब स्नो फॉक्स का और बर्ड और जो स्मॉल मैमल्स हैं उनकी जो कंजप्शन ऑफ फूड है पर डे वो वेरी करती है। फॉर एग्जांपल जो फॉक्स है उसने एक किलो रोडेंट्स जो है वो पर डे खाने तभी जो है वो ज़िंदा हो रह सकेगी। वो फास्ट ग्रोअर है, वो एक साल के अंदर जो है वो चार से पाँच जो है और रेयरली सिक्स जो है स्मॉल पप्स जो है उनको प्रोड्यूस करती है। अब उनको भी जो है वो उनको देना ही उसका लिटर साइज़ है तो जो है इसका मतलब है कि वो चार पाँच एक साल के अंदर, और अगर वहाँ पे ये पॉपुलेशन ज़्यादा हो तो उनको ज़्यादा रोडेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो नेचर जो है ऑटोमेटिकली इस चीज़ को बैलेंस कैसे करती है कि वो जो ग्रासेस हैं वो इस वोल की एक्टिविटी से अगर सूख जाएंगी तो वो जो रोडेंट्स हैं उनकी भी जो पॉपुलेशन है वो कंट्रोल होगी। अब उनकी पॉपुलेशन कंट्रोल होगी, रोडेंट्स की जो पॉपुलेशन है लो हो गई है, तो उसके ऊपर जो उसके प्रीडेटर्स हैं उसकी भी जो फूड रिसोर्सेज हैं, यानी कि जो उनका जो वो फूड है वोल, वो भी जो है वो कम हो गया है, लिहाजा उनकी पॉपुलेशन का साइज़ भी इफ़ेक्ट होगा। इसके अलावा नेचर के बहुत सारे और फैक्टर्स हैं जो वो उसके साथ काम करें। फॉर एग्जांपल बहुत सारे जो फॉक्सेस हैं या बर्ड्स हैं या ये स्टोन मार्टिन या ये स्मॉल मैमल्स हैं, इनको या डिजीज़ेस जो हैं डिफरेंट वो जो है वो अटैक कर सकती हैं। इनको जो है वो कोई डिफरेंट एजेस के हैं, कोई ओल्ड एज है तो वो जो है ऑटोमेटिक इवेंचुअली अपनी डेथ की तरफ जो है वो चले जाएंगे। उनकी जो सोर्स ऑफ फूड, जो उनकी फाइंडिंग एबिलिटी है वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएगी। जैसे फॉक्सेस जो हैं उनको माइट्स या टिक्स और वॉर्म्स और फ्लीज जो हैं ये उनके ऊपर हमला करती हैं तो वो वर्नरेबल हो जाती हैं डिजीज़ेस के लिए। वो उसकी बॉडी को यकदम तो ख़त्म नहीं करेंगी, ये पैरासाइट्स हैं उनके ऊपर, एक्टो पैरासाइट्स हैं, लेकिन आहिस्ता उस आहिस्ता आहिस्ता उसकी जो एक्टिविटी है उसको कम कर देंगी, उसकी जो फूड सर्चिंग एबिलिटी है उसको कम कर देंगी। तो फिर जो है वो उसकी हंटिंग जो है, जो उसने खाना पीना है वो उसका कम हो जाएगा और इवेंचुअली जो है वो जो है उसकी डेथ हो जाएगी। तो इस तरह नेचर अपने वेरियस फैक्टर्स के थ्रू जो है, जो लिमिटेड फूड सोर्सेज हैं उसके अंदर रहते हुए हर स्पीशी को उसका अमाउंट ऑफ फूड जो है वो भी प्रोवाइड करती है और उनकी पॉपुलेशन को भी जो है वो कंट्रोल रखती है। तो नेचर हमेशा बैलेंस के साथ जो है चल रही है। इकोसिस्टम के अंदर एनर्जी फ्लो भी हो रहा है, बायोमास भी बन रहा है और हर लेवल के ऊपर एनर्जी ट्रांसफ़र भी हो रही है। इस तरह एक इकोसिस्टम जो है वो बैलेंस रखते हुए ख़ुद ब खुद साइक्लिक फॉर्म में चलता चला जा रहा है। और ये हम बात करें हैं Alpine Ecosystem की, जहाँ पे जो है वो हमें ये वाला जो एक एक्टिविटी है जिसमें हमें ये चीज़ें देखने को मिलती हैं कि कब, कैसे और कहाँ। अब जो परिंदे हैं उन्होंने अंडे भी देने हैं और वो अपनी जो बड़े बड़े जो दरख्त हैं उनके ऊपर बहुत ऊंची जगह के ऊपर जो है वो नेस्ट बनाएंगे, उनके नेस्टलिंग्स भी होंगे, उनमें से सारे ही अंडे जो है नहीं निकल आएंगे, उसमें से कुछ जो हैं वो ख़त्म भी हो जाएंगे, कोई और किसी हादसे का शिकार भी हो सकते हैं, कुछ और भी हो सकता है, उनको भी हंगर फेस करनी पड़ सकती है। लिहाजा जो नेचर है वो बैलेंस के साथ तमाम स्पीशीज़ को फूड की लिमिटेड प्रोविजंस के साथ और दूसरे बहुत सारे जो फैक्टर्स हैं उनको सामने रखते हुए उनकी पॉपुलेशन को एक जो है वो हद में रखते हुए जो है वो इकोसिस्टम जो है वो चल रहा होता है। और इसमें जब तक इंसान की इंटरफेरेंस नहीं है तो यकीनन वो बहुत खूबसूरत इकोसिस्टम है, और जब इंसान इंटरफेयर करेगा तो फिर जो है वो सिर्फ अपना सोचता है, उसके ख़्याल में रूए ज़मीन या कुरा अर्ज़ सिर्फ उसके रहने की जगह है, दूसरे किसी जानदार को यहाँ रहने का हक नहीं है। जबकि हमें ये सोचना चाहिए कि ये जो ज़मीन है यहाँ पे हर जानदार को रहने का उतना ही हक है जितना हमें है।